Hello guys, welcome to Tech Elixir. और यार आज हमारे पास है कम से कम लगभग 12 साल पुराना प्रोडक्ट। ये है सैमसंग का एक माइक, यूएसबी माइक है जो कि लॉन्च हुआ था 2009 में और उस टाइम पर काफ़ी कम माइक्स ऐसे थे जो मार्केट में अवेलेबल थे। तो उस टाइम पर इस माइक ने काफ़ी ज़्यादा धमाल मचा दिया था मार्केट में। ये है सैमसंग का एक यूएसबी पोर्टेबल माइक। उस टाइम पर काफ़ी रेयर थे यूएसबी माइक और तभी ये उस टाइम पर 2009 में लॉन्च हुआ और उसने इस टाइम पर धमाल मचा दिया था। तो आप देख सकते हो माइक काफ़ी ज़्यादा छोटा है हाथ में, मतलब इसको पॉकेट में कैरी कर सकते हो। और तो इसको पहले साइड में रखते हैं और फिर इसके बारे में बात करेंगे कंप्लीट। तो इसके साथ आपको एक तो क्या-क्या चीज़ें मिलती है, मेरे पास ज़्यादा कुछ इसका बॉक्स वगैरह नहीं है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पुराना है। ये आप देख सकते हो सैमसंग का कार्ड है, if purchase outside the US, ये दिस, और मतलब देख सकते हो आप ये प्रॉपर एक वेलकम कार्ड है। उसके साथ ये आपको एक मिलता है सॉफ्टवेयर, आप ले सकते हो सैमसंग का साउंड डेक, जो कि आपको हेल्प करेगा इसके साथ कनेक्ट करने में। लेकिन इसकी खास बात है जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा। और दूसरा इसकी एक बुकलेट मिली है जो कि सबसे पहले उस पर ये लिखा हुआ है go mic portable USB microphone for recording. ये मैनुअल है इसका सैमसंग का और ये माइक इस तरीके का दिखता है जो कि ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इस टाइम पर। ये माइक इस तरीके का दिखता है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट। तो देखो गाइज, ये है इस एक छोटा सा ये बैग है और ये इसके साथ ही आया था। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो माइक है वो किसी भी पीसी के साथ, लैपटॉप के साथ और इवन मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाता है विदाउट एनी सॉफ्टवेयर। मतलब इसके लिए कोई भी सॉफ्टवेयर की नीड नहीं है, कोई भी ड्राइवर्स का नीड नहीं है, ये सिर्फ प्लग एंड प्ले डायरेक्ट है। तो मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले इसका फर्स्ट ओवरव्यू ये कैसा दिखता है। यहाँ से देख सकते हैं आप, ये रहा, ये है इसका पहला ओवरव्यू। तो इस तरीके का दिखता है। सिंपल सा ये एक बैग है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी का है। मेरे पास भी ये अराउंड तीन साल से माइक है और इस माइक में अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं आई है। तो उसको भी साइड में रखते हैं और देखते हैं हमारे मेन माइक को। ये देखिए आप, what a fine quality it is. आप देख सकते हो क्या क्वालिटी है। और तीन साल तक मैंने इसको यूज़ कर लिया और अभी तक इसको कुछ भी नहीं हुआ। तो उसको यूज़ करने का सबसे पहला तरीका यही है कि आप इसको यहाँ से ऐसे निकालना है, पिक पकड़ के, ये जो है आप इसको कहीं पे भी सेट कर सकते हो और ये ऐसे इस तरीके से आपको ऊपर करना। और ये रहा प्रॉपर माइक सैमसंग का, देख सकते हो आप, काफ़ी अच्छे फ़िल्टर्स है और प्रॉपर अच्छी क्वालिटी का माइक है। और यहाँ पर इसका एक स्टैंड है जो कि काफ़ी ज़्यादा हैवी है, जो कि इसको होल्ड करके रखता है। अगर मैं इसको यहाँ रख देता हूँ ऐसे करके तो ये प्रॉपर ऐसे ही रहेगा, इसको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और मैंने इसको यूज़ किया तीन साल तक, तो आप मतलब मेरे को तो कोई भी अभी तक दिक्कत नहीं आई है। तो अब इसकी बात कर लेते हैं कि ये किस तरीके का माइक है। चलो मेन जो ये हुआ था ना, गेमिंग और Podcasting के लिए लॉन्च हुआ था माइक और काफ़ी ज़्यादा उस टाइम पे पॉपुलर भी हुआ था। आज भी लोग इसके रिव्यूज़ वगैरह, आज भी अगर आप इसके रिव्यूज़ रीड करोगे इसकी वेबसाइट पे जाके कहीं पर भी, तो लोग बोलते हैं स्मॉल पैकेज में बड़ा धमाका, मतलब रोआर लाइक अ लॉयन। और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी, इवन मैंने कुछ इससे ऑडियो बुक्स और पॉडकास्ट भी रिकॉर्ड किया और इवन ब्रिलियंट वॉइस इसमें आती है जिस प्राइस रेंज के हिसाब से ये है। उस टाइम पे हो सकता है आज इसके काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स अवेलेबल है मार्केट में इस प्राइस पर, बट उस टाइम पर इस लेवल का कोई भी नहीं था। अगर आपको कोई पोर्टेबल या फिर पॉकेट में कैरी करने के लिए कोई अच्छा सा माइक चाहिए तो दिस इज़ द वन. अब इसके बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं। बेनिफिट्स में सबसे पहला आता है कि ये Podcasting में आप उसको यूज़ कर सकते हो, सिंपली है। और इसमें ना कुछ अच्छे अच्छे फीचर्स हैं जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखो, मैंने अभी तक आपको फीचर्स नहीं दिखाए हैं, अब मैं आपको यहाँ से इसके फीचर्स दिखाता हूँ। सबसे पहले इसमें आपको तीन फीचर्स दिख रहे होंगे। एक ऊपर आता है, एक माइनस टेन डेसिबल और एक ये है ओमनी डायरेक्शनल। एक इसको बोलते हैं कार्डियो। कार्डियो में क्या होता है, ये सिर्फ फ्रंट की साउंड लेता है, आगे की साउंड लेता है अगर आप कार्डियो में करते हो। ओमनी डायरेक्शनल में ये ओमनी मतलब चारों, बिल्कुल चारों दिशाओं की साउंड लेता है। तो ये इसमें तीन मोड हैं आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और माइनस टेन तो इसका ऑसम क्लासिक है। मान लो आप कहीं रिकॉर्ड कर रहे हो जहाँ पे हल्का फुल्का लाइक फ्रिज के पास रिकॉर्ड करो और हल्का फुल्का डिस्टर्बेंस वहाँ पर आ रहा है, फ्रिज की आवाज़ आ रही है या फ़ैन की आवाज़ आ रही है, तो अगर आप माइनस टेन डेसिबल पे इसको कर दोगे तो आपको इसके क्लोज जाना पड़ेगा माइक के। और आप पॉप फिल्टर भी ले सकते हो, पॉप फिल्टर भी मैंने इसमें यूज़ किया हुआ है। तो पॉप फिल्टर से आप क्या कर सकते हो, आप इसमें पॉडकास्ट कर सकते हो बहुत ही धीरे आवाज़ में भी, और ये बहुत अच्छी क्रिस्प वॉइस रिकॉर्ड करता है। अभी हम इसका सैंपल भी देखेंगे प्रॉपर। ईजी टू कैरी है और वीडियो चैटिंग भी आप इसमें कर सकते हो, गेमिंग भी कर सकते हो। और सबसे बढ़िया मुझे लगा ईजी टू हैंडल कि आप इसे सिंपल लॉक करो, बैग में रखो एंड कि ये रेडी है रखने के लिए। तो ये मेरे को सबसे बेस्ट लगा। और बाकी इसको पीसी से डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो, आपको कोई भी ड्राइवर्स की नीड नहीं है, कोई भी आपको प्लग एंड प्ले है, बेसिकली प्लग एंड प्ले है और कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। अब इसके प्राइस की बात कर लेते हैं कि इसका जो प्राइस क्या है। इसको इसकी जो एमआरपी है वो उस टाइम पर अराउंड आई थी six thousand nine hundred ninety seven, मतलब लगभग सात हज़ार ही आई थी। और आज जो ये अमेज़ॉन पर बिक रहा है वो है दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये, लगभग तीन हज़ार रुपये में आपको ये मिल जाएगा। और काफ़ी मेरे को तो सही लगा, ओल्ड प्रोडक्ट है but there is a saying old is gold. और ऑलमोस्ट दस साल, दस साल क्या मैं तो बोलूँगा कि लगभग चौदह साल पुराना होने के बाद भी ये आज भी माइक अभी भी तगड़ा माइक है और इसकी ड्यूरेबिलिटी है, इसकी जो क्वालिटी है ना, अगर आप इसकी जो मेटल की बात करोगे, ये वाला जो पार्ट है ये वाला कुछ अलग उससे बना हुआ, कुछ अलग मटेरियल है। जो ऊपर का मटेरियल है ना, ये सारा मटेरियल कुछ अलग है, जिसको बोलते हैं जिंक मोल्डेड क्वालिटी बोलते हैं। और मतलब अच्छा खासा लगता है, क्वालिटी मटेरियल है और बढ़िया लगता है। लेकिन इसमें थोड़े से डिसएडवांटेजेस भी मुझे लगे कि जैसे ये ना हल्का फुल्का बैकग्राउंड नॉइज़ भी पिकअप कर लेता, मतलब एक होता है ना कि एक साइलेंट नहीं होता, कभी बैकग्राउंड होता है वो बिल्कुल साइलेंट नहीं होता, हल्का फुल्का नॉइज़ उसमें होता है, तो भी हल्का फुल्का नॉइज़ पिकअप कर लेता है। तो लेकिन उससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको Podcasting करनी है तो आप इसमें यूज़ कर सकते हो कार्डियो वाला मोड, ठीक है।
कार्डियो वाला मोड। और अगर आपको ओमनी डायरेक्शनल पॉडकास्ट खुद करना है तो, और ओमनी डायरेक्शनल आप चाहते हो कि आसपास भी लोग अगर आपके बैठे हों और वो भी, मतलब अगर आप सोलो पॉडकास्ट करते हो कार्डियो, और ओमनी डायरेक्शनल अगर आप चाहते हो कि बैकग्राउंड की भी नॉइज़ थोड़ी बहुत ही पिकअप करे तो वो भी बेस्ट है। बाकी माइनस टेन डेसिबल तो उसका हाई टॉप क्लास। तो गाइज अब ये माइक कनेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन लाइट जल गई है और आपको यहाँ पे तीन मोड हैं। तो अब तो मैंने तीन मोड पे इस टाइम पर माइनस टेन डेसिबल पर इसको रखा है। तो अब मैं इसको रिकॉर्ड करके आपको आपके सामने दिखाता हूँ। अब मैंने स्टार्ट कर दिया रिकॉर्डिंग ये।
तो गाइज़ अब जो आप वॉइस सुन रहे हो ये मैंने रिकॉर्ड कर रहा हूँ माइनस टेन डेसिबल में, और ये इसमें भी रिकॉर्ड हो रही होगी मेरे माइक में भी, और इसमें भी रिकॉर्ड हो रही है। तो आप बताना कि आपको कैसी लग रही है। इस टाइम जो आप वॉइस सुन रहे हो वो माइनस टेन डेसिबल पर सैमसंग माइक की है। तो आप बताना मुझे क्वालिटी कैसी है। हल्की सी कम लग रही होगी क्योंकि मैं इस टाइम माइक से थोड़ा दूर हूँ, बट अगर आप इसको माइनस टेन डेसिबल पर यूज़ कर रहे हो तो माइक से आपको थोड़ा सा पास आना पड़ेगा,
पॉप फिल्टर यूज़ करना पड़ेगा, तो आपको काफ़ी अच्छी वॉइस भी मिलेगी, काफ़ी अच्छी वॉल्यूम भी मिलेगी। तो गाइज़ अब इसमें दूसरे मोड पर इसको स्विच करते हैं। बाकी गाइज़ ये रिकॉर्ड करता है sixteen bit forty four point one kilo hertz पर, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी आती है।
अब जो ये वॉइस रिकॉर्ड हो रही है वो सैमसंग माइक के कार्डियो मोड से रिकॉर्ड हो रही है। आप बताना इसकी वॉइस क्रिस्प कैसी है और वॉइस में बैकग्राउंड आ रही है, हल्की हल्की आपको नॉइज़ आ रही होगी और काफ़ी ज़्यादा मुझे तो ठीक लग रही है। मैं जो मैंने इसकी वॉइस सुनी हुई है क्योंकि कार्डियो मोड पर काफ़ी अच्छी वॉइस भी रिकॉर्ड कर लेता है, बट हल्का फुल्का आपको डिस्टर्बेंस आ रहा होगा। डिपेंड करता है कि आप यूएसबी भी ठीक से आप इसको कनेक्ट कर दीजिए, क्योंकि अगर आप इसको इंटरप्ट करोगे बीच बीच में इसकी पावर को और पॉप फिल्टर के बिना यूज़ करोगे तो आपको थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है। बाकी इसकी जो वॉइस है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्प है, क्वालिटी है, और आप इसको Podcasting और ऑडियो बुक्स, इवन मैंने ऑडियो बुक्स भी इससे रिकॉर्ड की हुई है, मैंने आपको बताया था। तो आप इसको स्विच करते हैं तीसरे ओमनी डायरेक्शनल मोड पर और देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी आती है।
तो गाइज़ अब मैंने इसको ओमनी डायरेक्शनल मोड पर कर दिया है और देख सकते हो अब इस मेरे पास आते ही ये देखो रेड लाइट जलने लग जाती है। मतलब रेड लाइट काफ़ी तेज़ी से आप देख रहे हो रेड लाइट फ्लक्चुएट कर रही है, जो कि इस वजह से क्योंकि ओमनी डायरेक्शनल में काफ़ी स्लाइट स्लाइट छोटी छोटी नॉइजेज भी पकड़ने लग जाता है। तो अगर मैं थोड़ा सा दूर भी बैठूंगा तो कोई काफ़ी अच्छी रिकॉर्ड करेगा। तो अब मैं अभी जो मैं आप कर रहा हूँ वो एक नॉर्मल माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बोया माइक से, बोया एम वन माइक से। और अब मैं आप, अब मैं जो स्टार्ट करूँगा वो होगी Samson Go Mic के ओमनी डायरेक्शनल मोड से।
तो गाइज अब आप देख सकते हो आपको नॉइज़ आ रही होगी और काफ़ी दूर से मुझे इसमें वॉइस रिकॉर्ड करनी पड़ेगी और इवन स्लाइटली थोड़ा सा धीरे भी बोलना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी अच्छी वॉइस भी रिकॉर्ड कर लेता है और बैकग्राउंड नॉइज़ आपको अच्छी खासी आ रही होगी क्योंकि अब ये पिकअप कर रहा है, नॉइज़ पिकअप कर रहा है। तो आपको लगता है कि आपका एनवायरनमेंट अगर थोड़ा डिस्टर्बेंस और आपके एनवायरनमेंट में थोड़ी सी नॉइज़ आ रही हैं तो आपको इसको बिल्कुल भी इस मोड पर बिल्कुल भी स्विच नहीं करना। और अगर आपको लगता है कि आप जंगल में हो या आपको आप चाहते हो आसपास के एनवायरनमेंट की पिकअप करें, मतलब आप एनवायरनमेंट की नॉइज़ को पिकअप करना चाहते हो, मान लो आप जंगल में हो, आपको बर्ड्स की चिर्पिंग भी चाहिए, आपको साउंड चाहिए, लीव्स की चाहिए साउंड, और या फिर आपको नदी की साउंड चाहिए, तो ये सारी चीज़ें जितनी फ्लो की साउंड है ये सारी छोटी छोटी नॉइज़ेस को पिकअप करेगा। तो ये किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए है, तो आप इसको ना ही यूज़ करें तो ठीक है। बाकी आप इसमें कार्डियो मोड यूज़ कर सकते हैं, माइनस टेन डेसिबल का मोड भी यूज़ कर सकते हो, तो मोड के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी यूजेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या चाहिए।
तो गाइज़ मेरा फाइनल वर्डिक्ट तो यही है कि ये प्रोडक्ट अपने आप में बेस्ट है और आप इसको परचेस कर सकते हो। और ये इसका यूएसबी जो मैंने आपको बताया, ये यूएसबी है जो आप पीसी में लगा सकते हो या फिर कनेक्टर के थ्रू आप मोबाइल में लगा सकते हो और इसको आपको लगाना है इसमें, ठीक है। दूसरा और ऑप्शंस की भी बात कर लेते हैं हम इसके। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा दो ऑप्शन, एक तो ये इसमें लगा सकते हो आप, ये तो इसके कनेक्शन के लिए, दूसरा इसको कोई भी बैटरी की नीड नहीं है कि चार्ज करना कुछ नहीं। गाइस अगर आप चाहते हो कि अगर आप जैसे Podcasting कर रहे हो और आप सुनना चाहते हो कि किस टाइप की वॉइस रिकॉर्ड हो रही है, तो आप यहाँ पर अपना हेडफोन कनेक्ट कर सकते हो और इस हेडफोन के थ्रू आप सुन सकते हो डायरेक्टली वॉइस जो कि आपकी वॉइस रिकॉर्ड हो रही है। तो कि मुझे तो काफ़ी अच्छी बात लगी, मतलब छुटकू से मैं बड़ा छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, तो मज़ा आ गया मुझे। तो फाइनल वर्डिक्ट में आपको बोलूँगा कि आप इसको परचेज़ कर सकते हो और वॉइस क्वालिटी ऑसम है। आप बताना कि मैंने आपको जो वॉइस क्वालिटी सुनवाई है वो कैसी है। ऑडासिटी मैंने सॉफ्टवेयर यूज़ किया था, आपने देखा ही था, और मैंने तीनों मोड पे यूज़ किया जैसे आपने देखा। तो आप मुझे बताना कौन सा मोड आपको अच्छा लगा और क्या आपके पास भी ये माइक है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस तरह की यूनिक वीडियोस हम आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे। Thank you so much guys for watching the video. जय हिंद।